गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Daily current affair. आप फ्रेंड्स जी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। आपको किसी पढ़ाई की प्रॉब्लम में अगर किसी प्रकार की आपको दिक्कत हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं उस वैसे ही आपको वीडियो में समझाऊंगा और उसी उसी तरह से आपको पर्सनली तौर पर गाइड करूंगा। अगर आपको किसी प्रकार की ट्वेल्थ के बाद प्रिपेयरिंग करने में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे Daily current affair. आज है छः फरवरी मतलब कि संडे, और हम पढ़ेंगे पाँच फरवरी की Daily current affair. वो एक दिन का गैप इसलिए होगा कि कुछ प्रॉब्लम थी और दस तारीख का भी गैप होगा। उसके बाद दस और ग्यारह, दस और का तो नहीं, खैर ग्यारह का तो गैप होगा, उसके बाद कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के संशोधकों द्वारा, कौन से? ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय, ऑक्सफोर्ड के विश्वविद्यालय के शोधकों द्वारा, शोधकर्ताओं के द्वारा क्या हुआ? ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं द्वारा एक के द्वारा के द्वारा क्या हुआ? दशकों से मौजूद, दशकों से मौजूद क्या हुआ? दशकों से मौजूद एचआईवी के अत्यधिक, एचआईवी के हाँ अत्यधिक अत्यधिक विषाणुजनक स्ट्रॉन की खोज की। किसकी? स्ट्रॉन की खोज। क्या हुआ? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय ने के शोधकों द्वारा शोधकों द्वारा दशकों से मौजूद एचआईवी के अत्यधिक विषाणुजनक स्ट्रेन की क्या की इन्होंने खोज की। और ये कहाँ कहाँ के थे? ये थे नीदरलैंड के। ये दशक कहाँ के थे?
नीदरलैंड के क्या थे ये दशक थे। इन्होंने अपनी पत्रिका साइंस में, इन्होंने अपनी साइंस पत्रिका में, साइंस पत्रिका में दूसरे वेरिएंट के संक्रमण की तुलना में, संक्रमण की तुलना में, दूसरे वेरिएंट के संक्रमण की तुलना में वीवी वेरिएंट, वीवी वेरिएंट से संक्रमित व्यक्ति में रक्त की रक्त में वायरल स्तर 3.5 से 5.5 गुना अधिक है। मतलब कि इस बताया गया कि साइंस पत्रिका ना, साइंस नामक पत्रिका में यह बताया गया कि दूसरे वेरिएंट की तुलना में संक्रमण, दूसरे वेरिएंट के संक्रमित की तुलना में वी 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 से, से संक्रमित व्यक्ति में रक्त के वायरल वायरल स्तर 3.5 से 5.5 गुना रहा। मतलब इससे कितना तीन साढ़े तीन गुना से साढ़े पाँच गुना अधिक स्तर रहा इस दूसरे वेरिएंट का, इस चीज़ में बताया गया है। Inter inter global aviation, inter global aviation ने तत्कालीन तत्काल प्रभाव से अपने कौन से सह संस्थापक सह संस्थापक राहुल भट्ट को, सॉरी राहुल भाटिया को, राहुल भाटिया को तत्कालीन में कंपनी का प्रबंधक निर्देशक नियुक्त किया। क्या हुआ? इंटर ग्लोबल एविएशन तत्कालीन, क्या हुआ? इंटर ग्लोबल एविएशन ने तत्काल प्रभाव से, एविएशन ने तत्काल प्रभाव से अपने सह सह संस्थापक राहुल भाटिया को कंपनी का क्या प्रबंधक निर्देशक नियुक्त कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि उस टाइम इनके पास कोई प्रबंधक निर्देशक नियुक्त नहीं था, उन्होंने जो पहले वाला था उसको हटा दिया था, जिस कारण जिस कारण इन लोगों को, इनको क्या हुआ, राहुल भाटिया को इस पद को संभालने के लिए मतलब दे दिया गया कि आप इसको संभालेंगे तत्कालीन, मतलब कुछ टाइम के लिए, ऐसा नहीं है कि हमेशा के लिए, तत्कालीन रूप से अभी दे दिया है, फिर बाद में ये ले लेंगे, ठीक है। कंपनी देश की सबसे बड़ी, देश की सबसे बड़ी एयरलाइन, देश की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडियन गो के जनक है, इंडिया गो के जनक है, गो की जनक है। मतलब कि जो कंपनी है वो देश की सबसे बड़ी कंपनी, जो कंपनी है, जो यह ये कंपनी देश की सबसे बड़ी एयरलाइंस इंडिया गो की क्या है, जनक है। और ये क्या, कौन? राहुल भाटिया। कौन? राहुल भाटिया। ये क्या है? ये कंपनी के, मतलब किसके, इंटर इंटरग्लोब के, इंटरग्लोब एविएशन के, एविएशन के ये अब सह संस्थापक, सह संस्थापक और प्रमोटर थे। इनके द्वारा ये बताया गया कि राहुल भाटिया पहले इंटर ग्लोबल एविएशन के सह संस्थापक और क्या थे, प्रमोटर थे, जो कि तत्कालीन प्रभाव से अब क्या इसके कंपनी के प्रबंधक निर्देशक के रूप में नियुक्त हो गए। प्रबंधक निर्देशक के रूप में क्या होगा, ये नियुक्त होगा कंपनी के। पहले क्या थे, प्रमोटर और सह संस्थापक थे। इस कंपनी का मुख्यालय क्या है? इस कंपनी का मुख्यालय है गुड़गांव हरियाणा में। कहाँ है इस कंपनी का मुख्यालय? है गुड़गांव हरियाणा में। इस कंपनी का क्या है, मुख्यालय है। हर किसी कंपनी का क्या होता है, मुख्यालय होता है।
क्या हुआ? आरावली में जैविक विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपसाइट घोषित किया। क्या किया गया? आरावली, क्या? आरावली जैव विविधता पार्क, जैव विविधता, जैव विविधता पार्क को भारत का, को भारत का पहला अन्य, कौन सा पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र, प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण किया, आधारित संरक्षित, संरक्षित उपाय साइट घोषित किया। ठीक है, क्या किया गया? इनके द्वारा बताया गया कि आरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र, कौन सा अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षित उपाय साइट घोषित किया। इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलेंगे? इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे O E C M, O E C M। ठीक है, क्या किया? घोषित किया। इसके द्वारा ओ ई सी एम को, ओ ई सी एम को टैग अंतर्राष्ट्रीय, कौन सा टैग अंतर्राष्ट्रीय, क्या है टैग अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण, प्राकृतिक संरक्षण, प्राकृतिक संरक्षित सॉरी प्राकृतिक संरक्षित संघ IUCN के तहत द्वारा अन्य द्वारा उन क्षेत्रों को दिया जाता है, दिया जाता है जो संरक्षित तो नहीं, जो संरक्षित नहीं लेकिन जैव विविधता, ठीक है। इसमें कहता है कि कौन सा आधारित संरक्षित उपाय साइट, मतलब OECM tag अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ की द्वारा उन क्षेत्रों को दिया जाता है जो संरक्षित तो नहीं है लेकिन फिर भी जैव विविधता, जैव विविधता विविधता रखते हैं, मतलब कि मतलब जिन जो मतलब संरक्षित नहीं है फिर भी जैव विविधता, समृद्धि जैव विविधता रखते हैं, समृद्ध जैव विविधता रखते हैं, उन क्षेत्रों को यह दिया जाता है। इस पार्क में, इस पार्क में क्या है, 390 एकड़, कितना है 390 एकड़ और ती-, 300 देसी, 390 देसी पौधों और 1100 पेड़ों के साथ, पेड़ों के साथ अर्ध शुष्क वनस्पति है। इनके द्वारा यह बताया कि पार्क में 390 एकड़ और 300 देसी पौधों, 300 देसी पौधों और 10,100 पेड़ों के साथ अर्ध शुष्क वनस्पति है। इस चीज़ को बताया गया कि इसमें किस तरह के पेड़ पौधे निवास करते हैं। भारत सरकार ने, भारत सरकार ने, भारत सरकार ने प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार, प्रमुख वैज्ञानिक प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय कार्यालय ने स्वच्छता सारथी स्वच्छता सारथी फेलोशिप, क्या है, स्वच्छता फेल स्वच्छता सारथी फेलोशिप 2022 को घोषित कर दिया, घोषित या घोषणा की। ठीक है, इनके द्वारा बताया गया कि सरकार ने क्या किया, भारत सरकार ने क्या किया, प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय स्वच्छता <coughs> सारथी फेलोशिप 2022 को क्या कर दिया, घोषणा की है। इसकी क्या एक तरह से विषय वस्तु किस किसके तहत घोषित किया इन्होंने कर दिया है, बेस्ट टू वेल्थ। ये क्या है एक तरह से बस विषय वस्तु इसकी क्या है, बेस्ट टू वेल्थ मिशन के तहत लॉन्च किया, मिशन के तहत लॉन्च किया लॉन्च किया। इसको बताया गया है कि भारत सरकार द्वारा क्या किया है, एक तरीके से प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार का कार्यालय के स्वच्छता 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 सा हाँ स्वच्छता सारथी फेलोशिप को क्या कर दिया इन्होंने, एक तरीके से बताया गया है कि हमारे भारत सरकार में किस तरीके से फेलोशिप की घोषणा की इन्होंने। इसके तहत इन्होंने किसके तहत कर रखा है, best to wealth, best to wealth के तहत इसको क्या कर दिया गया, घोषित कर दिया गया। बेस्ट टू वेल्थ के तहत क्या कर दिया गया, इसको घोषित कर दिया गया है। क्या हुआ है, हाइपर कॉलिशन, क्या है, hyper coalition, hyper coalition India, India ने वहणी क्या किया, इंडिया ने वहणी तारा के बारह के पहले उपन्यास क्या है? हेनरी हार्पर कॉलिन्स इंडिया ने वेहणी के पहले उपन्यास, इसका क्या नाम है? इसका नाम है उपन्यास, क्या नाम है इसका? The immortal the immortal king Rao. क्या है? द इमोर्टल किंग राव के अधिग्रहण की घोषणा। क्या किया है? हाइपर कॉलिप्स इंडिया ने वहणी वह विहिणी वारा के पहले उपन्यास the the immortal the immortal the immortal king Rao के अधिग्रहण की घोषणा की है, मतलब इंडिया की घोषणा की है। इसके तहत भारत प्लस अमेरिका में अमेरिका में यह तीन मई 2022 को क्या होगा? घोषित होगा, घोषित होगा या मतलब रिलीज होगा, या रिलीज होगा, या रिलीज लिख दीजिए, ये बेटर लगेगा, रिलीज होगा, रिलीज होगा या घोषित होगा। इसमें बताया गया है कि the hyper collapse the hyper collapse India के तहत ये बहरनी तारा वारा बहरनी वारा ने क्या किया, एक अपना पहला उपन्यास लिखा है जिसको यह जिसको यह क्या करेंगे the emotional kingdom of the अधिग्रहण की घोषणा, जो कि भारत और अमेरिका जो भारत और अमेरिका में तीन मई को क्या होगा, एक तरीके से इसमें क्या होगा, रिलीज होगा। इसे इसे फोर्थ ही किसके द्वारा, फोर इसके द्वारा फोर्थ एंट्राइट प्रिंटर थॉर एंट्राइट प्रिंटर के तहत प्रकाशित किया जाएगा, के तहत प्रकाशित होगा। मतलब इनके द्वारा क्या किया जाएगा, इस चीज़ को अमेरिका और भारत में क्या किया जाएगा, प्रकाशित किया जाएगा। जिसको बताया गया कि एक इनका पहला उपन्यास है जिसको भारत और अमेरिका में तीन मई को, तीन मई 2022 को रिलीज होगा। इसको फोर्थ स्टेट टाइप प्रिंटर के तहत क्या होगा, प्रकाशित होगा। प्रोफेसर प्रोफेसर दिनेश प्रसाद दिनेश प्रसाद सकानी को राष्ट्रपति राष्ट्रीय शैक्षिक सॉरी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान अनुसंधान और प्रशिक्षण प्रशिक्षण परि परिषद का नाम निर्देशक नियुक्त किया। क्या हुआ? प्रोफेसर दिनेश प्रसाद को दिनेश प्रसाद सकानी सकालानी को राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का क्या किया, निर्देशक नियुक्त किया। इनको पाँच वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष पूरे होने तक, पूरे होना, जो भी पहले हो, जो भी पहले हो, मतलब इनको कब तक के लिए नियुक्त किया, या तो पाँच वर्ष की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु पूर्ण होने से होने तक, तो मतलब पैंसठ वर्ष की आयु पूर्ण हो जाएगी तो इनको हटा दिया जाएगा इनके पद से। इनको NCERT NCERT एक स्वाधित निकाय है, स्वाधित निकाय है जो स्कूलों में स्कूल स्कूली शिक्षा ये था इसका लास्ट पॉइंट। क्या था? प्रोफेसर दिनेश प्रसाद को सकाला, दिनेश प्रसाद सकलानी को क्या किया गया? इनके द्वारा इनके द्वारा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का निदेशक नियुक्त किया गया। इनको पाँच वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष जो भी पहले उसके पूर्ण तक इनको ये रहेंगे, ठीक है। इनमें एनसीईआरटी एक स्वायत्त निकाय है जिसके तहत स्कूलों की शिक्षा को सुधारना और उनको उनके लिए नीतियों पर सहायता और सलाहकार देते हैं। मतलब इस चीज़ को बताया गया कि इसको कि हम इनको बना रहे हैं कौन सा, राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद का निर्देशक, क्योंकि ये अपनी सलाह के द्वारा हमारे मतलब विदेश के और भी मतलब एनसीईआरटी बुक्स में और भी बड़े अच्छे अच्छे प्रावधान को नियुक्त करा सकें। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you friends.